Hello everyone and welcome to english saga. आज की video में हम कोई न्यू वर्ड नहीं सीखेंगे, कोई कॉन्वर्सेशन नहीं सीखेंगे। आज हम बात करेंगे कि हम writing skills कैसे करते हैं, और मैं इसकी एक सीरीज़ भी बनाऊंगी जिस पे छोटे-छोटे टॉपिक पे मैं आपको थोड़े नोट्स दूंगी। आप उस पे लिख के मुझे मेल कर सकते हैं और मैं आपको वो चेक करके दे दूंगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का लेसन। जब हम किसी टॉपिक पे लिखने बैठते हैं, हमारे दिमाग में हिंदी में आइडियाज़ तो बहुत आते हैं। जैसे मान लीजिए हमें अपनी ट्रिप के बारे में लिखना है, तो हमें ये पता है कि हम वहाँ गए थे, हमने ये सब किया, हम, अ, यहाँ घूमे, हमने ये खाना खाया, बट इसको english में कैसे लिखें, लाइन वाइज कैसे लिखें। तो लिखने का सबसे पहला रूल है कि जब भी आप कुछ चीज़ लिखते हैं उसको हमेशा लाइन वाइज लिखते हैं। लाइन वाइज कैसे, मतलब आप समझिए, जैसे आप सुबह-सुबह पहले उठते हैं, फिर ब्रश करते हैं, फिर नहाते हैं, उसके बाद खाना खाते हैं, फिर आप काम करते हैं। ये देख रहे हैं आप, पहले ये नहीं है उठने से पहले आप ब्रश नहीं कर सकते, आप ब्रश करने से पहले खाना नहीं खा सकते। ये सब चीज़ें लाइन में चलती हैं। तो ऐसे ही जब हम कुछ लिखते हैं तो उसको लाइन में लिखते हैं ताकि जो हमने चीज़ बाद में लिखी है वो पहले वाले से रिलेट कर पाए और पढ़ने वाला कंफ्यूज ना हो। सेकेंड चीज़, लिखने से पहले आप उसके नोट्स बना लीजिए। ऐसा होता है कि जब हम लिखने बैठते हैं तो हमारे दिमाग में बहुत सारे आइडियाज़ आ जाते हैं। बहुत सारे आइडियाज़ ज़रूरी नहीं है लाइन वाइज ही आए, तो बेटर है कि आप उसके नोट्स बना लें। जब आपके पास 10-15 पॉइंट एक साथ लिखे होंगे तो आपको पता होगा कि मुझे पहले क्या लिखना है और बाद में क्या लिखना है। ऐसे आपकी राइटिंग में गलतियां भी कम होंगी और आपके पास आइडियाज़ भी बहुत होंगे। थर्ड चीज़, रोज़ लिखिए। प्रैक्टिस जितनी करेंगे उतनी कम है। छोटे-छोटे टॉपिक ले लीजिए, जैसे काउ पे लिख लिया, ट्रीज़ पे लिख लिया, अपने घर पे, घर के बारे में लिख लिया, खाने के बारे में लिख लिया। छोटे-छोटे टॉपिक्स पे आप लिखिए ताकि आपकी हैबिट बने। जब हैबिट बनेगी तो आपको अपनी गलतियां खुद पता चलेंगी। जैसे-जैसे आप लिखना शुरू करेंगे आपको पता चलेगा, आपको आइडियाज़ आने लगेंगे। नंबर 4, जो भी आप लिखते हैं आप किसी से चेक कराइए। किसी को भी आपके घर में अगर english अच्छे से आती हो जो आपकी राइटिंग चेक कर सके, या फिर अपने टीचर से स्कूल में या कोई ट्यूशन आप जाते हो, नहीं तो आप मुझे भी मेल कर सकते हैं। अगर आप मेहनत करना चाहते हैं तो मैं आपकी पूरी हेल्प करूँगी।
नंबर फाइव, जब भी आप कुछ लिखें पहले उसके बारे में पढ़ लें। जब आप उसके बारे में पढ़ेंगे तो जो आपको आइडियाज़ खुद आ रहे हैं उसके अलावा भी आपको बहुत सारे आइडियाज़ दूसरे के मिल जाएंगे। आपको पता लगेगा कि आप और कुछ लिख सकते थे। आप जब दूसरे का पढ़ेंगे तो जब आप दोबारा किसी नए टॉपिक पे लिखेंगे तो आप और सोचने की कोशिश करेंगे, आप खुद को improve करने की कोशिश करेंगे। तो इसी से हमारा नेक्स्ट पॉइंट आता है, खुद को improve कीजिए। ये नहीं कि अगर आप आज जिस लेवल पे लिख रहे हैं दस पंद्रह दिन बाद भी उसी लेवल पे लिखें। अपने लेवल को थोड़ा धीरे धीरे बढ़ाइए। और लेवल कैसे बढ़ेगा? तो ये है नेक्स्ट पॉइंट, न्यू वर्ड सीखिए। डेली आप एक न्यू वर्ड ले लीजिए, उसको अपने डेली लाइफ में यूज़ करिए। उसको जितना हो सके, ज़रूरी नहीं सिर्फ राइटिंग में ही बोलिए, लर्न लर्न करने की ज़रूरत नहीं है। जब आप उसको अपने डेली कॉन्वर्सेशन में यूज़ करेंगे तो वो आपके दिमाग में खुद ही बैठ जाएगा। उसको रोज़ पढ़िए, उसको अपनी राइटिंग में यूज़ करिए, फिर देखिए आपकी राइटिंग का लेवल कितना अच्छा होता है। नेक्स्ट पॉइंट, आप जितना ज़्यादा रीडिंग करेंगे उतने ज़्यादा आपको आइडियाज़ आएंगे। रीडिंग से हमें पता लगता है कि हम किस सीक्वेंस में लिख सकते हैं। जब सामने वाले ने कुछ लिखा होता है तो हमें ये पता लगता है कि उसने क्या सोचा होगा, ये सीक्वेंस क्यों बना, और सीक्वेंस भी तो बन सकते थे। आपकी सोच वास्ट होगी, आप सोचने लगेंगे कि ये लिखने की बजाय हम ये भी लिख सकते थे। इससे आपकी writing skills में बहुत अंतर आएगा। राइटिंग ही नहीं, आपकी लिसनिंग स्किल्स भी अच्छी होंगी, आपकी रीडिंग स्किल्स भी अच्छी होंगी, स्पीकिंग स्किल्स भी अच्छी होंगी। रीडिंग ऐसा तरीका है जिससे english बहुत अच्छी हो सकती है। नेक्स्ट एंड लास्ट, डिस्कस करिए। ज़रूरी नहीं कि आप अकेले ही सीखें, ग्रुप में बैठिए, तीन चार जने, एक टॉपिक ले लीजिए, उसके बारे में डिस्कस करिए, एक दूसरे के आइडियाज़ पता लगेंगे, आप दूसरों को करेक्ट करेंगे। करेक्ट करने से ये होगा कि आपको पता चलेगा कि आप किस लेवल पर हैं। दूसरे इंसान की भी हेल्प होगी, जिसको आपसे ज़्यादा आता है आपको उससे सीखने को भी मिलेगा। आई होप आप ये सब पॉइंट्स का ध्यान रखेंगे और अपनी writing skills की प्रैक्टिस जल्दी शुरू करेंगे। मैं आपके मेल्स की वेट करूँगी। तो यही था आज का छोटा सा लेसन, छोटी सी बातचीत, थोड़ा सा सिखाया मैंने कि writing skills कैसे करते हैं। आई होप आपको समझ आया हो और अच्छा लगा हो। हम मिलते हैं नेक्स्ट लेसन में।
उससे पहले मैं आपको एक चीज़ बता दूं, मेरे पास काफ़ी बच्चों के मेल्स आए कि उनको वर्ड्स आते हैं, सेंटेंस बना लेते हैं वो, बट उनको बोलना नहीं आता, उनको पता नहीं लगता कि कौन सी चीज़ कब बोलनी है, कैसे बोलनी है, कॉन्फिडेंस नहीं बन पाता। तो इसके लिए मैं जल्दी ही एक सीरीज़ स्टार्ट करूँगी जिसमें हम एक सिनेरियो के हिसाब से कॉन्वर्सेशन सीखेंगे। फॉर एग्ज़ाम्पल, जैसे हम स्कूल में कैसे कॉन्वर्सेशन कर सकते हैं, घर में कैसे कर सकते हैं, मार्केट में, मॉल में, होटल में, ये सब हम सीखेंगे उस सीरीज़ में। तो हम मिलते हैं नेक्स्ट लेसन में, तब तक के लिए keep learning.